सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में इसको Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो है Suzlon energy limited. Suzlon energy के अंदर आपने देखा होगा अभी आज फिर से जो शेयर है वो साढ़े चार परसेंट के आसपास जो अभी आपको टूटते नजर आए। कल के दिन में स्टॉक में फॉल आते नजर आया था पाँच परसेंट के आसपास, आज फिर से आप लोग देखोगे पाँच परसेंट के आसपास टूटा है। तो दो दिन से लगातार टूट रहा है ये शेयर। तो इस शेयर के अंदर गिरावट का मेन रीजन क्या है वो सभी को पता है। देखो भाई स्टॉक कितनी ज़्यादा शानदार आपको तेज़ी दिखाई है अस्सी प्लस में, जी हाँ अस्सी परसेंट प्लस में स्टॉक ने रिटर्न निकाल कर दिए हैं। तो बहुत सारे बड़े निवेशक हैं, ठीक है, बड़े ब्रोकरेज हाउसेज हैं, उनके द्वारा प्रॉफिट बुकिंग के लिए जो ना अभी सीधे तौर पर बोल दिया गया था कि स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग का टाइम है, प्रॉफिट बुक करो और एग्जिट लीजिए। तो उन सब के देखो भाई बड़े बड़े अगर चैनलों के ऊपर ये ऐसी बातें आएंगी, बड़े बड़े आर्टिकल्स में ऐसा सब कुछ हमें देखने को मिलेगा। प्लस इसके साथ साथ कुछ एक नेगेटिव संकेत भी थे, जैसा कि आप लोग देखोगे एएसएम की स्टेज वन में स्टॉक को डाल रखा है। दूसरा जो है वो इसकी आर एस जो इसकी पीई रेशियो स्टॉक का वो हमें देखने को मिल रहा है हंड्रेड पर। तो ये जो शेयर है वो आपको काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड भी होते हुए नजर आ रहा था और प्लस में आर एस एम एफ आई भी आप लोग देखोगे ओवरबोर्ड जोन में इसको दर्शा रही थी। तो ये बहुत सारे नेगेटिव संकेत भी थे। कुछ एक आप लोग देखोगे भी बड़े निवेशकों का, बड़े एक्सपर्ट्स का आपने देखा होगा भी इसको सेल करने का हम उन्होंने बोला था। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली जिसके चलते स्टॉक के ऊपर सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ है और यही सबसे बड़ा रीज़न है इस शेयर में दो दिन से जो फॉल बन रहा है। तो यहाँ से अब मेन बात आती है भाई, क्या Suzlon Energy, देखो भाई लॉन्ग टर्म विजन से अगर आपने स्टॉक को उठाया है तो लॉन्ग टर्म में पैसा इसके अंदर बनेगा, क्योंकि भाई कंपनी का फंडामेंटल्स आप लोग देखोगे, कंपनी के फंडामेंटल्स में सुधार आए हैं, कंपनी ने कुछ एक अनाउंसमेंट ऐसी की है, तो जिसके चलते आप लोग देखोगे कंपनी डेट फ्री होने के जो चांस है कंपनी के वो 99% हो चुके हैं। मे बी नेक्स्ट क्वार्टर तक, ठीक है, नेक्स्ट क्वार्टर तक ये कंपनी डेट फ्री हो जाए, क्योंकि कंपनी ने आप लोग देखोगे अभी डायचे बैंक के साथ लगभग 35 करोड़ डॉलर, जी हाँ 35 करोड़ यूएस डॉलर के फंड रेजिंग को लेकर बातचीत चल रही है। प्लस दूसरा आप लोग देखोगे एनसीडी के थ्रू 2000 करोड़ रुपए का भी जो है अभी कंपनी ने पीछे बातचीत कर रही है, 2000 करोड़ रुपए का भी जो है अभी फंड रेज करने के बारे में एनसीडी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के थ्रू फंड रेजिंग को लेकर बातचीत चल रही है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली Suzlon के रिगार्डिंग, यानी कंपनी फंड रेज करेगी तो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए। वैसे भी आपने देखा होगा अब सत्रह देशों में कंपनी का बिजनेस फैला हुआ है, जिसके चलते कंपनी वर्ल्ड में सॉरी इंडिया के अंदर आप देखोगे नंबर वन बन चुकी है, जो कि ट्वेंटी गीगावाट का जो इनका इंस्टॉलेशन कैपेसिटी है वो पूरा करने में नंबर वन बन चुकी है। तो ये है भाई वो एक अचीवमेंट कंपनी की, जिसकी बदौलत आप लोग देखोगे शेयर आठ रुपये से ऊपर में पंद्रह सोलह रुपये के, पंद्रह पिचहत्तर, पंद्रह सोलह रुपये के आसपास जो ना भी आपको जाते नजर आए। लगभग सौ परसेंट के शेयर ने रिटर्न निकाल कर दिए हैं। जब ये शेयर सात आठ के भाव पर था तब भी देखो भी वीडियो रेगुलर इसके ऊपर आती रही थी और आपको हर वीडियो में यही बोला लॉन्ग टर्म के विजन से चलोगे सही रहोगे, क्योंकि भी कंपनी ने पीछे कितने ऑर्डर विन किए थे। तो ये सारी बातें डिपेंड करती है फ्यूचर के बारे में, लेकिन करंट लेवल के ऊपर आपको पता भी क्या सिचुएशन बनी हुई है। तो इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए देखते भी चार्ट के ऊपर क्या इसके लेवल्स बन रहे हैं और कल हमें क्या देखने को मिल सकता है, गिरावट तेजी क्या रहेगी, चलो वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस गिरावट के चलते स्टॉक के क्या कुछ मूवमेंट्स बनते नजर आए। प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी आप लोग यहाँ पर देखोगे पंद्रह दस ओपन हुआ पंद्रह पच्चीस, हाई लगाया पंद्रह पैंतीस का, यानी स्टॉक में तेजी बनी। वहाँ पर एक अच्छा मौका था भाई। और वैसे भी मैंने एस एल ले के इस शेयर के साथ चलने के लिए आपको बोल रखा था, जो भी इन्वेस्टर्स के अंदर घुसे हुए हैं सभी को। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे मार्केट प्राइस के ऊपर आज फिर से बाइंग एम ऑर्डर आया, यानी कि स्टॉक ओपन होगा तेजी के साथ, एक अच्छी तेजी दिखाएगा, सुबह सुबह दो तीन परसेंट की भी तेजी बन सकती है और उसके बाद स्टॉक में गिरावट के चांसेस हो सकते हैं। जैसा प्रॉफिट बुकिंग होगा तो ऊपर के लेवल से स्टॉक टूट चुका है। वैसे भी दो दिन से प्रॉफिट बुकिंग ही स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिला है और कोई बड़ी चीज़ नहीं हुई है, जिसके चलते शेयर टूटा है। और यहाँ पर डिलीवरी पोजीशन की अगर बात करें तो लगभग आप लोग देखोगे साढ़े बयालीस परसेंट डिलीवरी शानदार उठ रही है, प्लस बाइंग ऑर्डर आ रहे हैं, तो स्टॉक में तेजी के संकेत तो यहीं से मिल चुके हैं। और यहाँ से जो शेयर है वो हमें किस प्रकार मोमेंटम करते हुए नजर आएगा, चलिए वो देखते हैं चार्ट पर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, अभी कल की वीडियो में भी आपको बोला था चौदह रुपये बीस पैसे का एसएल लेने के लिए, ठीक है, चौदह बीस का एसएल लेने के लिए कल की वीडियो में बोला। और यहाँ से आप लोग देखोगे स्टॉक फिर से सपोर्ट लेते हमें नजर आया इसी लेवल के ऊपर से, ठीक है, चौदह बीस के भाव पर आप लोग देख सकते हो सपोर्ट ले रहा है। अगर यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लिया तो स्टॉक फिर से आप लोग देखोगे भी एक new bound week high create करेगा, ठीक है। यहाँ से हल्का सा मूवमेंट बनने के बाद एक और न्यू बाउंड वीक हाई, जैसा कि यहाँ पर आपको देखने को मिला, उसी प्रकार यहाँ पर एक हल्का सा बाउंस बैक स्टॉक में उठेगा, अभी यहाँ से फिर से बाउंस बैक करेगा और ऊपर में जो शेयर है ये आपको अट्ठारह रुपये तक भी जाते नजर आ सकता है। तो अभी भी अगर आप लोगों ने स्टॉक को करंट लेवल पर उठा रखा है तो चौदह बीस का ही स्टॉप लॉस लेना है, ज़्यादा आपको इसके अंदर सोच विचार नहीं करना है। चौदह बीस का ऐसा लीजिए, अगर कटे तो नीचे में जो सपोर्ट जोन है वो आप लोग देख सकते हो अभी तेरह पंद्रह से तेरह तीस का है। जो यहाँ तक इसके अंदर डटे रहना चाहते हैं वो यहाँ तक भी डट सकते हैं, अगर चौदह बीस के कटने के बाद बेचना चाहते हैं वो बेच भी सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग देखोगे ये काफ़ी अच्छा मूवमेंट है। वैसे भी आप लोग देखोगे स्टॉक के अंदर काफ़ी शानदार मोमेंटम बने हुए हैं, एक अप ट्रेंड है शेयर के अंदर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक अप ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छे इसके अंदर जो अभी आने वाले टाइम में विजन हमें दिखा सकते हैं। यहाँ से अगर ये शेयर अप ट्रेंड के आसपास आने के बाद फिर से उठता है, यहाँ पर आप लोग देखो कि ट्रेंड लाइन को अगर ब्रेक कर देते हैं तो स्टॉक आएगा अभी ग्यारह दस उस भाव के आसपास भी हमें आते नजर आ सकता है। लेकिन ऊपर में अगर रहेगा तो ये शेयर हमें जो है अभी लगभग बीस रुपये तक भी जाते नजर आ सकता है। तो यहाँ से सारे मूवमेंट्स इसके अंदर बने हुए हैं, तो एसएल लेके चलना I think सबसे बेस्ट है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। और यहाँ पर बाय सेल की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप लोग फ्रेश एंट्री लेना चाहते हो और खुद की रिसर्च या अपने फाइनेंशियल एडवाइजरी की सलाह लेकर ही करें। And thank you for watching the video.